Hello everyone, good morning, welcome back to my new blog. तो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आई होप कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। और फ्रेंड्स, मैं अभी वॉइस ओवर तो कर रही हूँ, शाम का भी टाइम है, बट मैंने मॉर्निंग इसलिए बोला है कि मॉर्निंग के 10 बजे से मैंने अपना रूटीन ब्लॉग जो है स्टार्ट किया हुआ था। और ये मंदिर क्लीनिंग का काम मैं कर रही थी यहाँ पे, तो मैंने सोचा आज का ब्लॉगिंग जो है मैं यहीं से स्टार्ट कर लेती हूँ। और ये देखिए सारे काम मेरे जो है ऑलमोस्ट हो गए थे, बस ये मंदिर क्लीनिंग का काम रह गया था। और माना जाता है कि धनतेरस के दिन फिर साफ़ सफाई नहीं करने चाहिए, इस वजह से मैंने सोचा चलो इसको मैं क्यों रखूँगी करके मॉर्निंग से ही लग गई थी। करीबन दस बजे का टाइमिंग था। और ये देखिए मंदिर मेरा जो है साफ़ हो चुका था, बस इसमें पेपर वगैरह लगाने हैं। तो ये देखिए कि मैंने फाइनली पेपर भी इसमें लगा दिया है, क्योंकि अगर फर्स्ट के दिन मैं करती तो बहुत ज़्यादा लेट हो जाता। तो मैंने सोचा चलो आज खाली बैठी हूँ, सारे काम हो गए हैं तो मंदिर का क्लीनिंग मैं कर लेती हूँ। और कुछ हद तक मैंने मंदिर का जो क्लीनिंग का काम होता है वो कर लिया है, लाइट वगैरह सेट कर दिए हैं। और मूर्तियाँ जो भी थे तो साफ़ सुथरा मैंने करके यहाँ पे रख दिया है, जैसे कि आप देख सकते हैं मेरे वीडियो के माध्यम से। और काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लग रहा था मेरा मंदिर। मैं मन ही मन बहुत खुश हो गई हो गई क्यों क्योंकि मैं अपने घर की तो क्लीनिंग बहुत अच्छे से कर ली थी और भगवान जी का घर मेरा ऐसे छूट जाए ये तो मैं होने नहीं दूंगी। और सभी सिस्टर लोग मेरी कर ही रही हैं साफ़ सफाई, ऐसा नहीं है। और देखिए लाइट लग जाने के बाद ये कुछ ज़्यादा ही खूबसूरत लग रहा था। और ये जो लाइट है मेरी छोटी बिटिया गुड़िया रानी लगा चुकी है, क्योंकि उसको लाइट का बहुत ज़्यादा शौक़ है। और देखिए कुछ देर बाद ही मेरा ग्रोसरी से सामान भी आ चुका था, तो मैंने सोचा चलो फटाफट से सारे कामों को निपटाने का काम मैं करती हूँ। और अभी का टाइम जो है कुछ काम को मैं छोड़ नहीं सकती हूँ, क्योंकि घर ऐसे ही अस्त व्यस्त है। तो मैंने सोचा चलो सामानों को भी अपने जगह पे उसको तय लगा देती हूँ, जो जहाँ रहते हैं बस उसी को सेट करने में मैं लगी हुई थी। तो ये देखिए जब राशन हमारा आता है तो ऐसे ही घर बिखरा बिखरा सा था और और भी बिखर चुका था। तो ये देखिए कि ये मैं फ्लावर लेके आई थी, मार्केट निकली हुई थी, तो हालांकि मैंने इसको आपको दिखाई नहीं थी, तो मैंने सोचा चलो इसको भी रख देती हूँ। और ये देखिए काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लग रहे थे। और मैं टूटा फूटा मेला जैसा कि पिछले वीडियो में आपको बताई कि गई हुई थी, मैं वहीं से ये फ्लावर लेके आई थी। सिर्फ थर्टी थर्टी रुपीज़ में मिल गए थे, तो मैं लेके आ गई थी। बहुत सुंदर लग रहे थे और शोकेस के लिए परफेक्ट था मेरा साइज़ के अकॉर्डिंग देखा जाए तो।
तो ये देखिए, काफ़ी अच्छे से ये शोकेस में आ चुका था और बहुत खूबसूरत लग रहा था। इसका पर्पल कलर का कॉम्बिनेशन और रेड के साथ मैंने मैचअप करके मैं लाई थी तीन का पोट ये। तो काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लग रहा था। तो प्लीज़ फ्रेंड्स आप लोग बताना कि कैसा है। तो यही थी मेरी आज की छोटी सी वीडियो। वीडियो अगर पसंद आई है तो लाइक, शेयर और कमेंट करना नहीं भूलिएगा फ्रेंड्स। मेरी छोटी सी वीडियो को अपना ढेर सारा प्यार दीजिएगा।